महा मेट्रो ने निर्माण कार्य की शुरुआत से ही अनोखा निर्माण कार्य करते हुए शहर के विकास में अमूल्य योगदान किया है, जिसमें वर्धा मार्ग पर डबल डेकर उड़ान पुल, आनंद टॉकीज के पास निर्मित बैलेंस कैंटिलीवर, सीताबर्डी में तैयार इंटरचेंज मेट्रो स्टेशन और zero mile freedom park metro station से शहर को नई पहचान दी है। इसमें और बढ़ोतरी करते हुए कामठी मार्ग पर गड्डी गोदाम गुरुद्वारे के पास चार मंजिला पुल तैयार करने के लिए विशालकाय लोहे का स्ट्रक्चर तैयार किया गया है।
महत्वपूर्ण है कि भारी भरकम लोहे का स्ट्रक्चर बूटीबोरी एमआईडीसी में तैयार किया गया और सड़क मार्ग से यहाँ लाया गया। यह स्ट्रक्चर प्रथमतः बूटीबोरी में खड़ा किया गया और कार्य पूर्ण होने के पश्चात इस स्ट्रक्चर को डिसमेंटल कर सड़क मार्ग से गड्डी गोदाम लाया जा रहा है। बूटीबोरी में 250 टन क्षमता की दो क्रेन का उपयोग किया गया। गड्डी गोदाम में इसे खड़ा करने के लिए 500 टन और 300 टन वजन क्षमता की क्रेन गर्डर लॉन्चिंग के लिए लगाई गई है। यह देश की पहली संरचना है जिसमें चार स्तरीय निर्माण कार्य किया जा रहा है। रिच टू के मुख्य परियोजना प्रबंधक प्रकाश मुदलियार ने बताया कि इस ब्रिज का निर्माण करना बेहद चुनौतीपूर्ण कार्य है। 700 टन वजन के गर्डर को लॉन्च करना है। ब्रिज के गर्डर का कुल वजन 1640 टन है। गर्डर लॉन्चिंग के बाद कंक्रीट का कार्य होगा और उसके बाद पटरी और ओएचई का कार्य किया जाएगा। रेलवे की ओर से पूरे कार्य के लिए कुल 24 घंटे का ब्लॉक मांगा गया है। गर्डर लॉन्चिंग के लिए साढ़े चार घंटे का ब्लॉक लिया जाएगा। अब तक आठ घंटे का ब्लॉक किया जा चुका है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur।